नमस्कार, j kitchen point में आप सभी का स्वागत एक बार फिर से। आज की हमारी recipe है गोभी के पराठे। गोभी के पराठे के लिए क्या क्या चाहिए जल्दी से देख लेते हैं। ये कुछ मसाले, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, कसूरी मेथी, हरी मिर्च, जीरा, अजवाइन, गरम मसाला और नमक, और ये हींग है। और उसके बाद हम हमारे पास है तेल पराठे सेकने के लिए, और हरिया धनिया हमने काट कर ले लिया है। ये हमने आटा लगा के रख लिया था, और ये साथ में फिर सूखा आटा थोड़ा सा पराठे बनाने के लिए। अब ये गोभी का फूल है, इसको हमने धो के सुखा के ले लिए, साफ़ सुथरा इसको हमने कर लिया है। इसके हमने डंठल भी काट के अलग कर लिया है और गोभी को अच्छी तरह से चेक कर लिया है। तो हमारी गोभी तैयार है। अब हम इसे क्या करेंगे, ग्रेट करेंगे गोभी को घिया कस की मदद से। तो अच्छी तरह से अगर गोभी ग्रेट हो जाए तो पराठे बनाने में अच्छी तरह से पराठे हमारे बेले जाते हैं। आप देख रहे हैं गोभी अच्छी तरह से ग्रेट हो रही है, बढ़िया तरीके से हो रही है। अब गोभी जैसे हमारी ग्रेट हो जाएगी, हम इसके अंदर क्या करेंगे, हमारी गोभी ग्रेट हो गई, आप, आप देख रहे हैं। अब हम इसमें हींग डालेंगे और सारे मसाले जो हमने लिए थे और नमक वगैरह सब एक एक करके इसमें स्टफिंग में डाल देंगे। अब हमारी जो गोभी की स्टफिंग है तैयार हो गई है। धनिया भी डाल देंगे, अच्छी तरह से इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे। गोभी की स्टफिंग अच्छी तैयार हुई है, इसमें मॉइस्चर नहीं है, हमने पहले से तैयार कर लिया था। अब तवा रखेंगे एक साइड में, उसको गर्म करेंगे तवे, तवे को। एक आटे की लोई लेंगे, सूखे आटे की मदद से उसको लोई को तैयार करेंगे और हम इसको थोड़ा सा बेलेंगे, इसको ऐसे बेलेंगे, थोड़ा सा अच्छी तरह से बेलेंगे थोड़ा सा। और बेलने के बाद हम इसमें ये देखिए थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें स्टफिंग, गोभी के चम्मे के सहायता से इसमें स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग भरने के बाद इसको हम बंद कर लेंगे इस लोई को। अब हम थोड़ा सा सूखा आटा में रोल करके इसको, इसको बेलेंगे। बेलने में हमें एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, अच्छी तरह से बेलेंगे, थोड़ा सा बीच में से भी ठीक से बेलेंगे, किनारों पर भी बेलेंगे। देख सकते हैं आप हमारी स्टफिंग जो है बाहर नहीं निकल रही, हमारा paratha नहीं फट रहा। अच्छी तरह से हमने paratha इसको बेला। जितना अच्छा paratha बेलेंगे उसी हिसाब से paratha अच्छा बनेगा हमारा। तो तवा चेक कर लेते हैं हम, हमारा तवा तप गया है। हल्का सा ऑयल लगा के ये जो हमने paratha तैयार किया है इसको पराठे को हम इसमें डालेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस पराठे को थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे इस पराठे को, और जो हमारी गैस फ्लेम है नीचे से मीडियम रहेगी। तेज आंच पर हम paratha नहीं बनाएंगे, नहीं तो हमारा paratha जल जाएगा। अब इसको पलट लेंगे। अब फिर से हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे पराठे के ऊपर, और इस बीच हम क्या करेंगे, दूसरा paratha हम तैयार कर लेंगे उसी प्रकार से जिस प्रकार से हमने ये पहला paratha बनाया था। इसको भी ऐसे ही बेलेंगे जैसे हमने पहले बना, आराम से बेलेंगे पराठे को।
इस तरह से पराठे को अच्छी तरह से बेलेंगे। ये भी हमने तैयार कर लेंगे paratha, अच्छी तरह से बेलेंगे इसको, बीच में से भी, किनारों पर भी। किनारों पर paratha मोटा नहीं रहना चाहिए, ना बीच में होना चाहिए। अब देखिए हमारा जो paratha था उस पर ब्राउन स्पॉट्स आने शुरू हो गया। ये आस्ता आस्ता हमारा paratha जो है वो तैयार हो गया। इसको हम क्या करेंगे, स्पैचुला की हेल्प से हल्का हल्का सेकेंगे। paratha हम अच्छी तरह से बनाएंगे मीडियम पर, और paratha हमारा बहुत अच्छा क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। गैस जो हमारी नीचे गैस फ्लेम है वो मीडियम है, मीडियम। ये देखो हमारा जो paratha है अच्छी तरह से पक गया, आप देख सकते हैं इसको अच्छी तरह से। तो जैसे अब हमारा paratha लगभग तैयार हो गया, अच्छा बनाइए। अब हम पराठे को स्पैचुला की मदद से उसमें <clears throat> एक प्लेट में रख देंगे इस पराठे को। अब जो हमने दूसरा paratha तैयार किया था उसको भी डालेंगे, हल्का सा थोड़ा सा ऑयल लगा के। दूसरा भी हमारा paratha जो है पकता, उसी प्रकार से इसको भी ऐसे करेंगे, हल्का सा ऑयल लगाएंगे, पहले पलटेंगे इसको, फिर लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल, हल्का सा ऐसे पराठे में लगाएंगे। और जो फ्लेम है हमारी वो रहेगी मीडियम फ्लेम रहेगी। और इसमें एक बात और है, जब आप paratha डालेंगे तो फ्लेम को आप हाई करेंगे। paratha डालते समय हमें जो फ्लेम है वो तेज़ चाहिए, तवा तपा होना चाहिए। paratha डालने के बाद जो फ्लेम है हमारी वो हम मीडियम कर देते हैं। मीडियम पर ही अच्छे पराठे बनते हैं। आप देख सकते हैं हमारे पराठे बहुत अच्छे बने हैं, बिल्कुल भी इसमें जले नहीं है, ब्राउन स्पॉट्स है। देखिए कितना अच्छा paratha बना है, आप देख सकते हैं इसको पराठे को बढ़िया बना है, क्रिस्पी बना है paratha, बहुत ही अच्छे पराठे बने। अब ये जो हमारा जो paratha है दूसरा वो भी तैयार हो गया, इसको भी इधर ले आएंगे, प्लेट में डालेंगे। अब हम सर्व करेंगे पराठे। बहुत बढ़िया पराठे बने, क्रिस्पी बने, और साथ में हम दही के साथ इसको सर्व करेंगे। तो पराठे हमारे तैयार हैं। अगर मेरी recipe अच्छी लगे प्लीज़ इसे लाइक शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे नई recipe के साथ। Thank you very much.